नमस्कार किसानेवन भागवान भाईयों कैसे आप सब लोग उमीद करता हूँ आप सब लोग मस्त होंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि सेफ की ग्राफ्टिंग कैसे की जाती है तो दोस्तों वीडियो को लास तक जरूर देखे तबordum आपको समझ मे आएगा चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिछले साल का मैं आपको कुछ रेजल्ट शेयर करता हूँ यह देखिया आप पिछले साल मैंने यह ब्लेक एमबर की ग्राफ्टिंग की थी स्किन ग्राफ्टिंग की थी यह आप देख सकते हो इसमें फूल भी आ गया है इसी साल देखिया तो चलिए दोस्तों मैं आपको सेप्टी ग्राफ्टिंग करके बताता हूं तो दोस्तों यह रही हो पाल्टी इसले साल हमने लगाई थी सेप्टी पाल्टी तो आज हम इसमें करके बताएंगे आपको देख सकते हो इसके लिए हमारे का ग्राफ्टिंग रोल होना चाहिए और एक नाइफ होगी कैंची होगी यह रही पाल्टी देख सकते हो काफी मजबूत पाल्टी बनी है अंडरसाइट पाल्टी थी यह पिछली बार इस साल इसमें फूल आ रही है यह कलम के लिए देख सकते हो आप तुम्हें आपको इसमें कलम करके बताता हूं तो दोस्तों उससे पहले आप यहां का कुछ नजारा देख लीजिए देख सो प्यवाब तो दोस्तों देखे आप काल्टी तो सबसे पहले हमें इसे नार से काट लेना है लगबक पांचे इंसे और फिर हमारे पाद जो ग्राफ्टिंग नाइफ है उससे हमें यह हम ग्राफ्टिंग कर रहे हैं इस तरह से इसे जहां देख दोस्तों आपका कट ठोड़े वह लंबा रहना चाहिए करके कदम को हीलब करने में आसान है देख सकते हो आप इस तरह से और फिर हमें पीछे से वीच में इस तरह से कट मार लेना है और फिर जो यह देख रहे हो आप बीच में इसमें जिससे कलम लगती है इसके पीछे से हमें इस तरह से इस तरह से इस तरह से कट मारना है देख सकते हो आप इस तरह से तो दोस्तों इरे ही एपर की स्टिक ग्राप्टिंग स्टिक लगबग चार पांज आई की होनी चाहिए हम इसको भी इसी तरह के से इसी तरह के से काटने के देख सकते हो और फिल इसमें भी हम उसी परकार का कट मारेंगे कि देख सकते हैं इसमें भी इसी परकार कामने कट मार लिया है तो दोस्तों यह देखिए हमारी कलम बन चुकी है तो हम है इसे लाइप से एक तरह कुई ऐसे कर लेंगे और फिर जो हमारी स्टिक के उसको हम इस तरीके से इस तरीके से लगा देखिए दोस्तों मारी स्कीन से स्कीन मिलनी बहुत ही जरूरी है देखिया आप मारी कलम लग चुकी है और फिर जो यह नीचे वाला पार्ट हमें इसे फोड़ा कट देना पड़ेगा तक इस यह आसनी से भढ़ जाए और फिर जो यह ग्राप्टिंग रोल है ग्राप्टिंग रोल से हमें इसे देख सकते हो हमेर शाय से हमें जहां तक हमारा कट नीचे से उपर की और बांद के लाना है इस तरीके से इस तरीके से इस तरीके से और इस तरीके से और हमें इसे ज्यादा है इसे खींचा नहीं है कागज को ताकि एरिंग ना पड़े इस त्रीके से देखिए तो यह हमारी कलम हो चुकी है तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग दिए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब चुरूब करें धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नेक्स् झाल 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 झाल झाल